सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल library. बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए bihar sarkaar है सदा अग्रसर और तैयार।
कक्षा एक से कक्षा बारह तक के सभी पाठ्य पुस्तक पूरक सामग्री एवं वीडियो अब शिक्षा विभाग bihar sarkaar द्वारा विकसित पोर्टल पर है उपलब्ध।
अध्ययन सामग्री देखने के लिए B E P C lots dot Bihar dot G O V dot in पर विजिट करें अथवा एंड्रॉइड मोबाइल पर गूगल playstore से e-lots ऐप डाउनलोड करें।
शिक्षकों, अभिभावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस ई library का।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको पता है, अभी हमारे स्कूल बंद हैं और हम लोग अपनी पढ़ाई mera doordarshan mera vidyalaya के माध्यम से कर रहे हैं। इस कार्यक्रम में हम लोगों के लिए रोज़ाना शाम चार बजे से पाँच बजे class तीन से पाँच की पढ़ाई होती है, जहां हम मज़ेदार ढंग से अपनी पढ़ाई करते हैं और नई नई बातें सीखते हैं। साथ ही ज़रूरी बातों को अपनी कॉपी में नोट भी करते हैं। और यह सब होता है अपने मम्मी पापा और घर के अन्य बड़ों के साथ बैठकर। तो तैयार है ना आज भी अपनी कॉपी और कलम के साथ? अब चलिए देखते हैं आज हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं। आज हिंदी की कक्षा में फिर खुलेगा कहानियों का खजाना और हम लोग देखेंगे एक कहानी जिसका नाम है संगीत की दुनिया। फिर सही क्रम खेल में वाक्यों को अनुच्छेद में प्रयोग करना सीखेंगे। उसके बाद शामिल होंगे संगीत की class में और सीखेंगे स्वरों की पहचान करना। फिर चलेंगे अपने दोस्त गणित के पास और पढ़ाई करेंगे मापन की। उसके बाद समझेंगे परिमाप को। फिर हल करेंगे अभ्यास के कुछ सवालों को। उसके बाद अंग्रेजी में एक कहानी को सुनकर पढ़ना सीखेंगे जिसका नाम है छुक छुक छाक। और सबसे अंत में चलेंगे पटना का संजय गांधी जैविक उद्यान और देखेंगे जू शो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की class, थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ।
हेलो बच्चों, थोड़ी सी मस्ती और थोड़ी पढ़ाई के इस episode में आप सभी का स्वागत है। मैं आशा करती हूँ कि ये episode सभी बच्चे अपने माता पिता और अपने भाई बहन के साथ देख रहे होंगे। हमारा प्रोग्राम तो रोज घंटे भर में खत्म हो जाता है, पर मुझे पूरी उम्मीद है कि प्रोग्राम खत्म होने के बाद भी आप लोग पढ़ाई जारी रखते होंगे, है ना? तो चलिए इसी बात को मानते हुए आज का ये प्रोग्राम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सुनेंगे एक कहानी, फिर उस पर ढेर सारी बातचीत करेंगे। उसके बाद हम खेलेंगे कुछ भाषा के खेल। तो चलिए शुरू करते हैं।
बिट्टू की काकी, ओ बिट्टू की काकी।
क्या हुआ? कोई खास बात है जो आप बुला रहे हैं?
खास बात कुछ नहीं है, बस पूछ रहा था तबला कहाँ रखा है।
तबला? काका, क्या आज आप तबला बजाने वाले हैं?
सोच तो रहा हूँ, पर पहले भाग्यवान बताए तो कि रखा कहाँ है।
आप भी ना देखेंगे नहीं और शोर मचाने लगेंगे। वहीं रखा है, कुर्सी के पास मेज पर।
Thank you.
वैसे आपको अचानक से कैसे तबले की याद आ गई?
अचानक नहीं, दो महीने बाद शास्त्रीय संगीत कार्यक्रम है, बस उसका अभ्यास करूंगा।
अरे वाह काका, आपको तबले के अलावा और भी कुछ बजाना आता है।
बिटिया, उन्हें कुछ नहीं, वाद्य यंत्र कहते हैं।
हाँ बिटिया, तुम्हारे काका को तबले के अलावा बांसुरी, सितार बजाना भी खूब आता है।
वाह काका।
मुझे ही नहीं, तुम्हारी काकी भी खूब अच्छा सितार बजाती हैं।
अरे वाह काकी, आपने कभी बताया ही नहीं। काका, मुझे भी इन यंत्रों के बारे में बताइए ना, इनसे सुर ताल कैसे निकलते हैं?
ठीक है, इस सब के लिए मैं सुनाता हूँ एक कहानी।
मीना से सुनिए कहानी संगीत की दुनिया। लेखन शिविका नायर, चित्रांकन दिया उल्लास, प्रकाशन प्रथम बुक्स, साभार स्टोरी वीवर। विवान अपनी माँ के साथ एक शास्त्रीय संगीत के कार्यक्रम के लिए तैयार हो रहा था। चलो, माँ ने कहा। विवान की राधिका मासी माँ की प्रिय सहेली कार्यक्रम में हिस्सा ले रही थी।
हॉल के बाहर मासी उन्हें मिलने आई। उन्होंने कहा, विवान, कार्यक्रम शुरू होने में अभी समय है, क्या तुम अंदर आना चाहोगे? मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ। विवान और माँ मासी के साथ हॉल में अंदर गए। एक कमरे के बाहर तीनों रुके। विवान अंदर देखकर दंग रह गया। इतने सारे वाद्य यंत्र! विवान ने हैरान होकर पूछा, ये क्या करते हैं? मासी ने कहा, वाद्य यंत्रों से संगीत बजता है, आओ तुम्हें इनसे परिचित करवाती हूँ। विवान जोर से बोला, माँ देखो कितना बड़ा डिब्बा। माँ मुस्कुराई। मासी ने गाते हुए कहा, डब्बा नहीं, यह हारमोनियम है कहलाता, हारमोनियम का है संगीत निराला, हवा के प्रभाव से यह धुन बनाता। सा रे गा मा पा धा नी सा। और इसे कहते हैं तबला। तबला हमेशा जोड़े में आता, साथ अपनी गद्दी भी लाता। बड़ा ढोल बाईं तरफ, छोटा ढोल दाईं तरफ, धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा। आओ अब देखें हम सितार। लंबी गर्दन इसकी, कद्दू सा आकार, मधुर सी बजे मिलकर ये सात तार। लोकप्रिय है देश विदेश में हमारी सितार। बांस में फूको तो सुर बन जाता, बांसुरी है कृष्ण का प्यारा बाजा। उंगलियों से इस पर अपनी धुन बनाना, जहां चाहो इसे साथ ले जाना। इसका स्वर खोले यादों का पिटारा। याद है कहाँ सुना था तुमने ये बाजा? विवान गाते हुए बोला, मासी के विवाह में बजी थी शहनाई, बधाई हो बधाई हो सबको बधाई। माँ और मासी जोर से हंस पड़े। मासी ने कहा, चलो अब कार्यक्रम शुरू होने वाला है। मंच पर सभी वाद्य यंत्र पहुंच गए। दर्शकों ने अपनी अपनी जगह ली। पूरा हॉल संगीत से भर गया।
वाह, कहानी तो बहुत ही अच्छी थी और बहुत सारे वाद्य यंत्रों के बारे में जानने को भी मिला।
अच्छा जी, तो जरा बताओ, जोड़े में हमेशा कौन आता है?
जोड़े में हमेशा तबला आता है और साथ में अपनी गद्दी भी लाता है।
वाह बिट्टू, बहुत खूब।
भाग्यवान, अब तुम बताओ कि विवान अपनी माँ के साथ कहाँ जाने के लिए तैयार हो रहा था?
विवान अपनी माँ के साथ शास्त्रीय संगीत देखने जाने के लिए तैयार हो रहा था।
बहुत खूब काकी। बच्चों, हमने तो प्रश्नों के बिल्कुल सही जवाब दे दिए। अब बारी है आपकी। आप भी इन प्रश्नों के उत्तर लिखकर अपने घर के सदस्यों को दिखाइए। तो पहला प्रश्न है, विवान की मौसी ने हारमोनियम के बारे में गाते हुए क्या बताया था? दूसरा प्रश्न है, कौन सा तबला कौन सी तरफ रखा जाता है? तीसरा प्रश्न है, कौन कौन से वाद्य यंत्र होते हैं, उनके नाम पता कीजिए और अपनी कॉपी में लिखिए। चौथा प्रश्न है, यदि आपको कभी वाद्य यंत्र सीखने का मौका मिले तो आप कौन सा यंत्र बजाना सीखना चाहेंगे और क्यों?
भाई मजा आ गया इतने सारे वाद्य यंत्रों को देखकर।
वो तो है।
काका, फिर क्यों ना आगे बढ़ा जाए?
हाँ हाँ, तुम तो बताओ।
अभी आप समझे नहीं क्या, जो बताना पड़ेगा?
हम्म,
मतलब खेल का समय हो गया है।
जी हाँ।
फिर शुरू कीजिए।
ठीक है, खेलते हैं खेल सही क्रम अनुच्छेद।
दोस्तों, शुरू करते हैं खेल जिसका नाम है सही क्रम अनुच्छेद।
वाक्यों को क्रमानुसार लगाकर सही अनुच्छेद बनाएं।
हमें वाक्य को सही क्रम में लगाकर सही अनुच्छेद बनाना है। जागो बच्चों अब मत सो, सूरज निकला मिटा अंधेरा, देखो बच्चों हुआ सवेरा, इतना सुंदर समय ना खो। देखो बच्चों को लेके जाते हैं सबसे ऊपर। देखो बच्चों हुआ सवेरा, सूरज निकला मिटा अंधेरा, जागो बच्चों अब मत सो, इतना सुंदर समय न खो। देखते हैं क्या हमने सही बनाया है।
Try again.
हम्म, हमें दोबारा से कोशिश करनी है। इसे लेके चलते हैं ऊपर। जागो बच्चों अब मत सो, सूरज निकला मिटा अंधेरा, देखो बच्चों हुआ सवेरा, जागो बच्चों अब मत सो, इतना सुंदर समय न खो।
You are brilliant.
अरे वाह, अब बढ़ते हैं आगे। इससे पाठ समझ में आता है हम रोज स्कूल जाते हैं, पाठ पढ़ाकर गृह कार्य देते हैं, शिक्षक हमको पाठ पढ़ाते हैं, घर आकर गृह कार्य को पूरा करते हैं। तो सबसे पहले आएगा हम। हम रोज स्कूल जाते हैं, शिक्षक हमको पढ़ाते हैं, पाठ पढ़ाकर, इससे पाठ समझ में आता है पाठ पढ़ाकर गृह कार्य देते हैं। अब ठीक है, फिर से कोशिश करनी है।
Try again.
हम स्कूल जाते हैं तो ठीक है, शिक्षक हमको पढ़ाते हैं ये भी ठीक है। इन दोनों को आपस में बदल के देखते हैं। इसे लेके आते हैं सबसे नीचे। अरे वाह, अब बढ़ते हैं आगे। घर से निकले पंख पसार, फूलों के रस चूस चूस कर, एक तितली के बच्चे चार, घूम लिया सारा संसार। तो सबसे पहले ये वाली लाइन, घर से निकले पंख पसार, फूलों के रस चूस, इसे लेके जाते हैं यहाँ।
Try again.
फिर से कोशिश करनी है। एक तितली के बच्चे चार, एक तितली के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार, फूलों का रस चूस चूस कर घूम लिया सारा संसार। अरे वाह। प्रदूषण को दूर भगाएं, प्रदूषण को दूर भगाकर आओ मिलकर कसम खाएं, वातावरण को स्वच्छ बनाएं। प्रदूषण को दूर भगाएं, आओ मिलकर कसम खाएं, प्रदूषण को दूर भगाएं, प्रदूषण को दूर भगाकर वातावरण को स्वच्छ बनाएं। वाह भाई, बिल्कुल सही बना एक ही बार में। हम्म, अब ये वाला बनाते हैं। उसमें एक कौवा रहता है, मेरी नींद उड़ाता है। मेरे घर के सामने आम का पेड़ है, रोज सुबह काऊं काऊं करता है। आप बताइए बच्चों कि सबसे पहले कौन सा वाक्य आएगा? मेरे घर के सामने आम का पेड़ है, मेरे घर के सामने आम का पेड़ है, बिल्कुल सही। अब दूसरा वाक्य बताइए। उसमें एक कौवा रहता है, रोज सुबह काऊं काऊं करता है, मेरी नींद उड़ाता है। बिल्कुल सही बताया बच्चों आपने। अब बढ़ते हैं आगे। खेल हुआ समाप्त तो, और खेल को खेलने में मजा भी खूब आया और बहुत कुछ सीखने को भी मिला। तो मेरे साथ खेलने के लिए और खूब सारा मजा करने के लिए और हाँ, मेरा साथ देने के लिए और सही वाक्य को क्रम में लगाकर सही अनुच्छेद बनाने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
क्यों, कैसा लगा खेल?
अरे वाह,
गजब! वाक्य को सही क्रम में लगाने में खूब मजा आया।
फिर बिट्टू की काकी, तुम्हारी पसंद का एक खेल भी हो जाए।
पर मैं सोच रही हूँ क्यों ना कुछ सुरताल सीखा जाए।
फिर तो सच में मजा आने वाला है।
तो फिर देखते हैं वीडियो स्वरों की पहचान।
आप लोगों को पता है किसी भी तरह के संगीत में दो तरह के पहलू होते हैं। एक होता है मेलोडी या फिर धुन और दूसरा होता है रिदम या फिर ताल। ये धुन कैसे बनती है, किसी को पता है?
नहीं। नहीं।
तो जो धुन होती है वो कुछ म्यूजिकल नोट से मिलकर बनती है और भारतीय संगीत में उन म्यूजिकल नोट्स को स्वर बोलते हैं। जानना चाहोगे ये स्वर कैसे सुनने में लगते हैं?
हाँ।
अभी हम लोग बात कर रहे हैं तो हमारा गला कैसा होता है? बिल्कुल सीधा। अगर आपका कोमल से झगड़ा हुआ तो आप कितनी ऊंची आवाज में बात करोगे?
बहुत अच्छा।
बताओ कैसे करोगे बात?
एक थप्पड़ लगाऊंगी।
कोमल, आपका अगर उससे झगड़ा हुआ तो आप कैसी आवाज में बात करोगे?
एक कान के नीचे खींच दूंगी।
सो, जब हम गुस्से में होते हैं तो हमारा गला कितना ऊपर पहुंच जाता है?
ऊपर।
ऊपर। मगर जब हम बातचीत करते हैं तो गला नीचे रहता है। तो ये जो हमारे स्वर है ना, ये भी हमारे गले को नीचे से ऊपर तक लेके जाते हैं। अब हम बात करते हैं स्वर होते कैसे हैं। तो मैं एक धुन बजाऊंगी यहाँ पर, एक स्केल है ये। आप लोग को ये आवाज सुनाई दे रही है?
हाँ।
सो हम अपने सबसे पहले स्वर से शुरू करेंगे जिसका नाम है सा। तो अगर हमें इस स्केल में सा पकड़ना हो तो हम कैसे गाएंगे? सा बोलिए,
सा
रे,
रे
गा,
गा
मा,
मा
पा।
पा
बहुत सुंदर। धा,
धा
नी,
नी
सा। तो आपने देखा हमारा गला नीचे से
ऊपर
है ना, जब हम ऊपर जाते हैं गले में थोड़ा सा जोर पड़ता है। तो हमारे कितने नोट्स हुए?
आठ।
आठ। तो सा से नी तक हमारे सात स्वर हैं जिनको हम क्या बोलते हैं? सरगम। क्या बोलते हैं?
सरगम।
हाँ। तो जो हमारा आठवां स्वर है सा, वो किसी भी सरगम को खत्म करने के लिए हम सा दोबारा से यूज करते हैं और उस सा के आगे से एक और नई सरगम शुरू हो सकती है।
सा रे ग म प ध
नी सा।
स्वरों के नीचे से ऊपर हुए चढ़ते हुए क्रम को क्या बोलते हैं?
आरो।
आरोह। वेरी गुड, तालियां सबके लिए। अब हमें ऊपर से नीचे भी आना है और उसको क्या बोलते हैं?
अवरोह।
तो अब हम पहले ऊपर चढ़े दोबारा से सीढ़ी पे। सा रे ग म प ध
नी सा।
अब क्या करेंगे? ऊपर से सा नी धा पा मा ग रे सा।
नीचे।
बोले एक साथ।
सा नी धा
पा मा ग रे सा। बहुत सुंदर। तो चढ़ते हुए क्रम को क्या बोलते हैं?
आरोह।
और उतरते हुए क्रम को आरोह और अवरोह।
अवरोह।
बहुत सुंदर।
अरे भाग्यवान, शानदार वीडियो था।
बिट्टू, तुम भी कुछ बताओ।
काकी, बड़े ही सरल तरीके से स्वरों के बारे में बताया गया है।
इन धुनों को कुछ अभ्यास के बाद हम लोग भी बोल सकते हैं।
जनाब, अभी बोलने का प्रयास कीजिए तो जाने,
हम्म, अभी तो नहीं, पर शाम तक जरूर बता सकता हूँ।
और यदि शाम तक भूल गए तो?
नहीं नहीं, मैं और काका दोनों स्वरों को गाकर बताएंगे।
बिल्कुल, पर तुम कहती हो तो बिट्टू जरूर तुम्हें गाकर सुना सकती है।
काका, आपने तो मुझे ही फंसा दिया।
बिट्टू, तुम्हारे काका तो गाएंगे नहीं, तो तुम ही सुनाओ।
ठीक है। सा रे ग मा प धा नी सा।
बहुत खूब बच्चों, आप भी इस तरह सुर ताल का अभ्यास कीजिए और दूसरों को भी सिखाइए।
तो आप लोगों ने कहानी सुनी, कैसी लगी कहानी? मुझे तो कहानी सुनकर और उस पर बातचीत कर कर बहुत मजा आया। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग क्या करेंगे? बिल्कुल सही, रोज की तरह आज भी हम गणित सीखेंगे। गणित को भी खेल खेल में, हंसी मजाक में, थोड़ी सी मस्ती, थोड़ी पढ़ाई के साथ।
हेलो दोस्तों, आइए आज हम मापन के अंतर्गत लीटर और मिलीलीटर का रूपांतरण कैसे करते हैं यह जानेंगे। रूपांतरण करने के लिए यह जानना जरूरी है कि मिलीलीटर का माप लीटर में और लीटर का माप मिलीलीटर में आखिर कितना होता है। तो इसे जानने के लिए आप यहाँ देखिए, एक हज़ार मिलीलीटर यह एक लीटर के बराबर होता है। तो फिर दो हज़ार मिलीलीटर कितने लीटर के बराबर होगा? सोचिए। बिल्कुल ठीक, यह दो लीटर होगा। अच्छा, अगर पाँच हज़ार मिलीलीटर पूछे तब यह कितने लीटर होगा और दस हज़ार मिलीलीटर यह कितने लीटर होगा? बताओ। देखो, इसे हम समझेंगे। एक हज़ार मिलीलीटर में एक, दो और तीन शून्य को अगर पीछे से हटा दिया जाता है तब यह एक लीटर बन जाता है। इसी तरह दो हज़ार मिलीलीटर में एक, दो और ये तीन शून्य हटाने पर यह हो जाता है दो लीटर। और इसी तरह पाँच हज़ार मिलीलीटर अगर एक, दो और ये तीन शून्य हटाए जाएं तो ये पाँच लीटर बन जाता है। अब अगर आपसे पूछे कि दस हजार मिलीलीटर को कैसे बदलेंगे लीटर में, तो देखो दस को छोड़ के एक, दो और एक तीन शून्य है जिन्हें हटाने पर हो जाएगा दस लीटर। इसे तो हमने अच्छे से समझ लिया।
अब इसी तरह हम लीटर को भी मीटर में बदलते हैं। एक लीटर एक हजार मिलीलीटर हुआ, दो लीटर दो हजार मिलीलीटर, पांच लीटर तो पांच लिख के कितने शून्य, एक दो तीन, यानी पांच हजार मिलीलीटर। और दस लीटर दस हजार मिलीलीटर के बराबर होता है। अब उदाहरण के माध्यम से हम सवाल हल करेंगे और रूपांतरण को और अच्छे से समझेंगे। देखिए एक सवाल है, राम ने दुकान से पांच लीटर और छह सौ मिलीलीटर सरसों का तेल खरीदा। बताइए कि राम ने कितने मिलीलीटर तेल खरीदा। तो इसे हल करने के लिए यह जानना जरूरी होता है कि जानकारी क्या दी गई है। तो दिया है राम ने दुकान से पांच लीटर और छह सौ मिलीलीटर सरसों का तेल खरीदा। और पूछा क्या है, तो राम ने कितने मिलीलीटर तेल खरीदा यह पूछा गया है। और इसके लिए हमें करना क्या होगा, तो हम लीटर को मिलीलीटर में बदलेंगे और उसके बाद जोड़ कर देंगे। तो चलिए हल करते हैं। एक लीटर बराबर होता है एक हजार मिलीलीटर, जैसा कि हमने अभी यह जाना है। तो पांच लीटर पांच हजार मिलीलीटर होता है। तो पांच लीटर की जगह हमने लिखा पांच हजार मिलीलीटर और छह सौ मिलीलीटर तो पहले से था। तो पांच हजार मिलीलीटर जोड़ छह हजार मिलीलीटर, अब दोनों को जोड़ने पर क्या मिलेगा, पांच हजार छह सौ मिलीलीटर, यानी राम ने छप्पन सौ मिलीलीटर सरसों का तेल खरीदा है। अब एक और सवाल, एक घड़े में पंद्रह लीटर पानी भरा हुआ है, एक पतीले में दस हजार मिलीलीटर पानी है। बताइए कि किस में ज्यादा पानी है। सोचिए। चलिए हल करेंगे। सबसे पहले तो क्या जानकारी दी गई है, एक घड़े में पंद्रह लीटर पानी भरा हुआ है और पतीले में दस हजार मिलीलीटर पानी है। पूछा क्या है कि घड़े और पतीले में से किस में ज्यादा पानी है। क्या करना होगा, मिलीलीटर को पहले लीटर में बदलना होगा और उसके बाद तुलना करनी होगी कि पानी किस में ज्यादा है।
तो जैसा कि हमें पता है कि एक हजार मिलीलीटर यह एक लीटर के बराबर होता है, तो दस हजार मिलीलीटर दस लीटर। अब घड़े में पंद्रह लीटर पानी है, पतीले में हो गया दस लीटर क्योंकि दस हजार मिलीलीटर पानी था। तो आप देख सकते हैं कि घड़े का पानी ज्यादा है पतीले के पानी से। इसका मतलब घड़े में पतीले से ज्यादा पानी है। इसी तरह के सवालों के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.
Hello बच्चों, तो बच्चों आज फिर एक नई और मजेदार पहेली लेकर आए हैं। देखते हैं आप इसे हल कर पाते हैं या नहीं। पहेली है पानी की, तो शुरू करें पानी की पहेली। पहेली है ये, देखिए हमारे पास अगर तीन लीटर और पांच लीटर की केन है, हमें चार लीटर पानी की जरूरत है। तो बताओ दोनों केन का इस्तेमाल करके चार लीटर पानी कैसे लेंगे? सोचो भाई। देखो ये कैन और एक ये, ये तीन लीटर वाली और यह पांच लीटर वाली केन है आपके पास। ठीक है, क्या करना है, चार लीटर पानी की जरूरत है आपको और बताना है कि दोनों केन का इस्तेमाल करके यह चार लीटर पानी कैसे लोगे आप। सोचो सोचो। तो देखो भाई, ये है नल और इस नल से हम भरने वाले हैं तीन लीटर केन में पानी। तो ये तीन लीटर वाली केन, इसे हमने भर दिया। ठीक है, कितना पानी भरा? तीन लीटर। लीटर पानी को छोटू की मदद से इसमें डाल देते हैं। तो यह कितने लीटर वाली केन थी? तीन लीटर केन का पूरा पानी हमने इस पांच लीटर केन में डाला। ठीक है, यह पांच लीटर वाली केन थी। तो यहाँ पर कितना पानी डाला हमने पांच लीटर वाली केन में? तीन लीटर पानी डाला, क्योंकि तीन लीटर वाली केन से पानी डाला है, वह पूरी भरी हुई थी, तो हुआ तीन लीटर पानी। अब तीन लीटर की केन फिर से भर लेते हैं। चलो भाई नल चालू करो, पानी भरना चालू करते हैं। ये भर दिया। अब इसे फिर से इस पांच लीटर वाली केन में डालते हैं। तो तीन लीटर में से दो लीटर पानी पांच लीटर की केन में डाल देते हैं। कैसे? देखो ये भर गई, तो इसमें कितना पानी हो गया? तीन लीटर और दो लीटर मिलाकर हो गया यह पांच लीटर पानी।
और इस तरफ कितना बचा? क्योंकि यह तीन लीटर वाली केन थी और दो लीटर हमने अभी अभी यहाँ डाल दिया, तो इसमें कितना बचा है? हाँ, आपने सही समझा। अब यहाँ बचा तीन में से दो घटाने पर एक लीटर, तो यहाँ बचा है एक लीटर पानी। अब दोस्तों एक और बर्तन लेते हैं, पानी यहाँ डाल देते हैं। तो यह कितने लीटर वाली केन थी? पांच लीटर वाली। तो अब पांच लीटर की केन का पानी जब बड़ी टंकी में डाल दिया तो यहाँ कितना पानी आ गया बड़ी टंकी में? पांच लीटर आ गया होगा। अब देखो पांच लीटर की केन हमारी हो चुकी है खाली। तो क्या करें, अब तीन लीटर वाली केन का एक लीटर पानी पांच लीटर वाली केन में डाल देते हैं। ठीक है, लिया हमने पानी और यहाँ भर दिया पांच लीटर वाली केन में। तो अब कितना पानी भरा हमने केन में? एक लीटर। अब इसे हमने फिर से भर लिया तो यह कितना हो गया? तीन लीटर। और पांच लीटर वाली केन में कितना पानी है पहले से? एक लीटर। और अगर अब इस केन के पानी को और इस केन के पानी को देखिए, यहाँ है तीन लीटर और यहाँ एक लीटर है, तो तीन लीटर और एक लीटर मिला दे तो चार लीटर पानी। तो इस तरह अगर ये पानी इसमें भर दिया जाता है तब कुल चार लीटर पानी। तो अब चार लीटर पानी हो गया। ये देखिए, तो हमने हमारी पहेली हल कर ली थी ना दोस्तों, मजेदार पहेली और बहुत ही आसान, बस थोड़ा सा दिमाग लगाया और हल हो गई। ऐसी ही और पहेलियों के साथ फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए। Bye bye. Hello दोस्तों, तो आइए आज फिर से सीखते हैं परिमाप। परिमाप के कुछ सवाल हल करेंगे और अभ्यास करेंगे। शुरुआत करते हैं। एक उदाहरण लेते हैं। रवि प्रतिदिन सुबह दौड़ने जाता है। वह अपने स्कूल के मैदान पर प्रतिदिन एक चक्कर लगाता है। स्कूल का मैदान आयताकार है जिसकी लंबाई दो सौ मीटर और चौड़ाई सौ मीटर है। तो बताइए कि वह प्रतिदिन कितने मीटर तक दौड़ता है।
ये है रवि का मैदान जहां वह दौड़ लगाने को जाता है। तो भाई रवि यहाँ से शुरुआत करता है और दौड़ते हुए आगे बढ़ता है, फिर यहाँ और फिर वहीं आ जाता है। तो यानी रवि ने कितना दौड़ा, देखिए यह क्या है, यह है मैदान की लंबाई दो सौ मीटर और ये ये मैदान की चौड़ाई है जो सौ मीटर है। अब यहाँ से देखें तो क्योंकि आयताकार मैदान है तो लंबाई बराबर और चौड़ाई भी बराबर, दोनों तरफ ये सौ मीटर। और अब इसे हल करते हैं, देखते हैं कि वह प्रतिदिन आखिर कितने मीटर दौड़ता है। तो सबसे पहले रवि द्वारा एक दिन में दौड़ी गई दूरी यानी आयताकार मैदान की परिमाप, चूंकि आयत की परिमाप बराबर है दो गुना लंबाई धन चौड़ाई यानी एल धन बी, और दो गुना ये आयताकार जो मैदान है इसकी लंबाई दो सौ और चौड़ाई सौ, तो दो सौ धन सौ मीटर। अब दो गुना ये जो कोष्टक में सौ और दो सौ है इसे हम जमा कर लेंगे यानी जोड़ लेंगे, तो कुल हो गए तीन सौ, तो दो गुना तीन सौ मीटर। फिर दो का तीन सौ में जब गुणा होता है तो हमें मिलता है छह सौ मीटर, यानी रवि प्रतिदिन छह सौ मीटर दौड़ता है। अगला सवाल, मीनू के पास एक वर्गाकार रूमाल है, भुजा की लंबाई कितनी है? पच्चीस सेंटीमीटर है। तो मीनू को उसके चारों ओर बॉर्डर लगाना है, कुल कितनी लंबाई की बॉर्डर लगेगी यानी उस वर्गाकार रूमाल का परिमाप कितना होगा। तो देखो भाई, रूमाल है वर्गाकार, यह आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ चारों तरफ उसको बॉर्डर चाहिए, तो देखो एक भुजा की लंबाई है पच्चीस और क्योंकि रूमाल वर्गाकार है तो सभी भुजाएं पच्चीस की ही होनी चाहिए, तो यहाँ भी पच्चीस सेंटीमीटर, यहाँ भी और यहाँ भी, क्योंकि वर्गाकार में ये देखिए सभी भुजाएं बिल्कुल बराबर हैं। तो आओ इसका परिमाप ज्ञात करते हैं। बॉर्डर की लंबाई यानी वर्गाकार रूमाल की परिमाप, चूंकि वर्ग का परिमाप होता है चार गुना एक भुजा की लंबाई, तो चार गुना पच्चीस और पच्चीस चौके होते हैं सौ, तो सौ सेंटीमीटर, यानी मीनू को कुल सौ सेंटीमीटर लंबाई की बॉर्डर लगेगी। अब हमारा आखिरी सवाल, राजू के घर एक वर्गाकार खिड़की है जिसकी एक भुजा की लंबाई दो मीटर है। खिड़की के चारों ओर एक लकड़ी की चौखट लगी है, तो लकड़ी की चौखट की कुल लंबाई कितनी होगी? ये है वर्गाकार खिड़की।
अब चूंकि खिड़की वर्गाकार है, एक भुजा की लंबाई दो मीटर है, तो सभी भुजाएं दो मीटर की होंगी। देखिए सभी जगह दो मीटर, क्योंकि वर्गाकार चीज सारी भुजाएं बराबर करती है, यानी उसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। अब इसे हल करेंगे तो लकड़ी की चौखट की कुल लंबाई यानी वर्गाकार खिड़की का परिमाप, और चूंकि परिमाप वर्ग का है तो वर्ग का परिमाप चार गुना एक भुजा की लंबाई, तो चार गुना दो, क्योंकि एक भुजा दो मीटर की है और चार दूनी होते हैं आठ, इसका मतलब आठ मीटर, यानी लकड़ी की चौखट की कुल लंबाई होगी आठ मीटर। इसी तरह परिमाप के और सवालों के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye. अभ्यास के लिए सवाल। तो बच्चों कॉपी पेन लेकर बैठिए और पहला सवाल ध्यान से सुनिए। सवाल है, सीमा को चार सौ मीटर लंबे और दो सौ मीटर चौड़े आयत आकार मैदान का एक चक्कर लगाने में कितने मीटर चलना पड़ेगा? सवाल एक बार फिर से सुनिए। सीमा को चार सौ मीटर लंबे और दो सौ मीटर चौड़े आयताकार मैदान का एक चक्कर लगाने में कितने मीटर चलना पड़ेगा? सोचिए, समझिए, फिर जवाब दीजिए। अगला सवाल ये रहा, एक आयत आकार तस्वीर अठारह सेंटीमीटर लंबाई और नौ सेंटीमीटर चौड़ाई की है, तो आयताकार तस्वीर की परिमाप ज्ञात कीजिए। तस्वीर अठारह मीटर लंबी है और नौ मीटर है चौड़ी, तो उसका परिमाप ज्ञात कीजिए कि परिमाप आखिर कितना होगा। सोच समझकर जवाब दीजिए। और अब अगला सवाल ये रहा, एक आयत आकार मोबाइल तेरह सेंटीमीटर लंबा व पाँच सेंटीमीटर चौड़ा है। आयताकार मोबाइल तेरह सेंटीमीटर लंबा है और पाँच सेंटीमीटर चौड़ा है, तो आयताकार मोबाइल की परिमाप ज्ञात कीजिए। क्या करना है? परिमाप निकालना है आयताकार मोबाइल का, जिसकी लंबाई तेरह है और चौड़ाई है पाँच सेंटीमीटर। कोशिश कीजिए।
अगला सवाल, एक वर्ग आकार खिड़की की भुजा सौ सेंटीमीटर है। वर्गाकार खिड़की की भुजा कितनी है? सौ सेंटीमीटर। तो वर्गाकार खिड़की की परिमाप ज्ञात कीजिए। आपको निकालना है परिमाप क्या होगा। और अब आखिरी सवाल, एक वर्गाकार खेत की भुजा छब्बीस मीटर है। इसके चारों ओर तार की बाउंड्री बनानी है, तो एक चक्कर में कितना तार लगेगा? सोचिए फिर जवाब दीजिए। हम फिर मिलते हैं। Bye bye.
दोस्तों, चले एक बढ़िया सी अंग्रेजी कहानी सुनने। आज की कहानी का नाम कुछ अजीब है। जानना चाहते हो क्या नाम है? आज की कहानी का नाम है छुक छुक छक। इस कहानी का स्रोत है स्टोरी वीवर कम्युनिटी। इस कहानी की लेखिका है विनीता कृष्णा, चित्रकार है सुविधा मिस्त्री और इसका अनुवाद किया है ऋतु सिंह ने।
Chuk chuk chuck. Nanhi picked up her slate and chalk. She wanted to draw a long, long train. Nanhi first drew an engine, which gave out a lot of smoke for the long, long train. Oh dear, now where shall I make the coaches? Nanhi wondered, for there was no more space on the slate. Nanhi put the slate and chalk down on the floor and thought. She drew a coach on the floor, then a second coach, then another and another and another. Nanhi just kept drawing until her chalk got over. Nanhi got up and took a look. Wow! Her train was as long as the veranda. And off went Nanhi's train, chuk chuk chuck, from here to there, so very far.
यह कहानी नन्ही नाम की छोटी लड़की के बारे में है जो ट्रेन का चित्र बनाना चाहती है। वह अपनी स्लेट पर चित्र बनाना शुरू करती है, लेकिन उतनी छोटी स्लेट पर सिर्फ ट्रेन का इंजन ही बन पाता है। इसीलिए बहुत सोचने के बाद वह उस स्लेट को जमीन पर रखती है और उसके पीछे यानी जमीन पर ही ट्रेन के बाकी डिब्बे यानी कोचेस बनाना शुरू करती है। वह चौक के खत्म होने तक डिब्बे बनाती रहती है और जब नजर घुमाकर देखती है तो पाती है कि उसकी ट्रेन से घर का पूरा आंगन भर चुका है। यह देख नन्ही खुश हो जाती है।
तो बच्चों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आज हम लोग शुरू करेंगे जू शो। तो चलिए शुरू करते हैं।
संजय गांधी जैविक उद्यान जू आउटरीच प्रोग्राम के इस episode में हम उस जानवर के एनक्लोजर के पास चलेंगे जिसे देखकर डरते तो सभी हैं, लेकिन फिर भी इन्हें देखना हमेशा रोमांच से भरा होता है। जी हां, आज हम फिर चलेंगे संजय गांधी जैविक उद्यान के सांपों की दुनिया में, यानी चलेंगे सांप घर में और जानेंगे सांपों के बारे में कुछ अनोखी बातें। जैसा कि हम सभी जानते हैं, कुछ सांप बेहद जहरीले होते हैं और कुछ में जहर होता ही नहीं है। संजय गांधी जैविक उद्यान में विषहीन और जहरीले दोनों तरह के सांप मौजूद हैं। विषहीन सांपों में धामिन, अजगर और सैन बोआ हैं, तो जहरीले सांपों की श्रेणी में भारतीय नाग और वाइपर रेसल जैसे सरीसृप हैं। पूरे विश्व में सांपों की कुल प्रजातियां लगभग दो हज़ार सात सौ पचास हैं और उनमें दो सौ चौवालीस प्रजाति के सांप भारत में पाए जाते हैं।
कुछ पॉइजनस और नॉन पॉइजनस स्नेक को पहचानने के क्या उनके कैरेक्टरिस्टिक हैं उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा। जो नॉन पॉइजनस स्नेक्स होते हैं उनका थूथन जो होता है, जो माउथ पोर्शन होता है वो राउंडेड होता है, जबकि वेनोमस में ये पॉइंटेड होता है। इसके अलावा एक और जो मेन डिफरेंस होता है नॉन पॉइजनस और पॉइजनस में, जो नॉन पॉइजनस स्नेक होते हैं उनके वेंट्रल सरफेस पे पेट की ओर जो स्केल्स पाए जाते हैं वो छोटे होते हैं, अर्थात एक साइड से दूसरे साइड को टच नहीं करते हैं। जबकि पॉइजनस स्नेक्स होते हैं उनमें ये स्केल कंटिन्यूअस होते हैं, एक साइड से दूसरे साइड को टच करते हैं। अगर स्नेक बाइट हो तो उसमें बहुत ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत से लोग ऐसा मूवीज़ वगैरह में भी दिखाया जाता है कि उसको सक करके निकालने का प्रयास करते हैं, जो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आपके माउथ में कोई कट है या किसी भी तरह का सोर है तो उससे आप भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं। इसके अतिरिक्त तो ऐसा भी देखा जाता है कि जहाँ कट पोर्शन है उसके नीचे बांध दिया जाता है बहुत टाइट से, ये भी नहीं करें। जो कट पोर्शन है उसको कभी भी हार्ट या लंग से ऊपर रेज करके नहीं रखना चाहिए। इसके अलावा जो पेन किलर्स हैं या एस्प्रिन वगैरह हैं, इसका प्रयोग बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। फर्स्ट एड देने के बाद उन्हें जहां कट हुआ है उसे रनिंग वाटर में धोना चाहिए, साबुन से उसको साफ़ करना चाहिए और जो पेशेंट हैं उनको कूल काम करते हुए जो नियरेस्ट पी एच सी है उसमें ले जाना चाहिए।
आज हम भारतीय नाग और वाइपर रेसल के एनक्लोजर के पास चलते हैं। नाग यानी कोबरा विषैले सांपों की उन प्रजातियों में से एक है जो अपने गर्दन की पसलियों को फैलाकर फन या हुड बनाते हैं। एक वयस्क नाग की लंबाई एक सौ तिरासी सेंटीमीटर से दो सौ चौवालीस सेंटीमीटर तक हो सकती है। एक बार शिकार को निगलने के बाद कोबरा एक या कई महीनों तक बिना खाए आराम से जिंदा रह सकते हैं। महीनों भूखे रहने के बाद भी उनकी तेजी में किसी भी प्रकार की कमी नहीं आती। ये भारत के सबसे खतरनाक सांपों में से एक हैं, जो ज्यादातर जंगल में, नदियों के किनारे, खेतों में और गांव के आसपास रहते हैं। ये मांसाहारी होते हैं, जो मुख्यतः रेंगने वाले जीव, छिपकलियों और मेढकों को अपना शिकार बनाते हैं। ये प्रायः दस से बीस साल तक जीवित रहते हैं। मादा नाग यानी नागिन एक बार में आठ से पैंतालीस अंडे देती है, जिसे वो अड़तालीस से उनहत्तर दिनों तक सेकती है। नाग के बाद हम वाइपर रेसल के एनक्लोजर के पास चलेंगे। वाइपर रेसल भारत में कोरीवाला के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि यह इंडियन करैत से कम जहरीले हैं, फिर भी ये सांप भारत के सबसे घातक सांपों में से एक हैं। वैसे तो ये स्वभाव से बेहद शर्मीले होते हैं, पर छेड़े जाने के बाद बेहद गुस्सैल हो जाते हैं और सामने वालों पर बिजली की तरह तेजी से हमला करने में सक्षम हैं। ये लगभग चार फुट लंबे होते हैं।
इसका जहर हेमोटॉक्सिन होता है जो खून को जमा देता है। काटने के दौरान यदि अपना पूरा जहर शरीर में डाल देता है तो मनुष्य की घंटे भर से भी कम समय में मौत हो जाती है। ये सामान्यतः भूरे रंग का सांप होता है और उस पर काले रंग के गोल धब्बे होते हैं। इसके फुफकारने की आवाज काफी तेज होती है, जिसे काफी दूर से सुना जा सकता है।
अगर इस सांप को अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो इसके नाक के ठीक ऊपर में आपको दो छिद्र, बड़े बड़े छिद्र दिखेंगे, वो पिट रिसेप्टर्स होते हैं। ये ताप संवेदी आपके होते हैं। ये बेसिकली अपने शिकार को हीट से नापता है, वो हीट सेंसर्स हैं इसके और वो अपने करता है। इसके दांत सबसे बड़े होते हैं, हमारे जितने भी विषैले सांप हमारे भारत में पाए जाते हैं इसमें सबसे बड़े विषैले दांत इसके होते हैं। ज़्यादातर लोग इस सांप को अजगर के साथ कंफ्यूज कर जाते हैं क्योंकि ये बहुत धीरे चलता है, तो लोगों को लगता है ये अजगर है क्योंकि काफ़ी मोटा सांप हो जाता है ये। इसको पहचाना बहुत आसान है। इसके बॉडी के साइड में आपको गोल चिन्ह जैसे मिलेंगे। सर का आकार भाले जैसा होता है, गर्दन पतली होती है और नाक के ऊपर आपको बड़े बड़े दो छेद जैसे दिखेंगे। ये सांप रसल्स वाइपर है और ये अंडे नहीं देते, ये बच्चे देते हैं। ये करीबन एक बार में आपको तीस से पैंतीस, चालीस तक भी रिकॉर्ड किया गया है। इसके काटने पे बहुत दर्द होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है। और ये भी सांप दूसरे सांप को भी मार करके खाना पसंद करते हैं। चूहे इसका प्रिय भोजन है। पक्षी के अंडे, पक्षी खाना भी इसे बहुत ज़्यादा पसंद है।
संजय गांधी जैविक उद्यान में मौजूद सांप घर यहां आने वाले हर उम्र के दर्शकों के बीच बेहद लोकप्रिय हैं और यहां आने वाले दर्शक इनके एनक्लोजर के पास आकर सांपों की इस अनोखी दुनिया का आनंद उठाते हैं। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे पटना जू शो में एक नए एनक्लोजर के पास एक नए जानवर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
तो आशा करती हूँ बच्चों, आज के episode में आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा। तो घर पर रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। मिलते हैं अगले episode में। बाय बाय बच्चों।